हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Exam Is On पे। तो एक बार फिर से मैं हाजिर हूँ RBI Grade B 2021 के लिए General Awareness का Part- 6 लेकर। आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। बाघजन गैस फील्ड रिसेंटली चर्चा में थी, ये किस इंडियन स्टेट में लोकेटेड है? तो बाघजन गैस फील्ड ये है असम में। चर्चा में इसलिए थी क्योंकि यहाँ पे आग लग गई थी। बाघजन गैस फील्ड इसको ऑयल इंडिया लिमिटेड द्वारा एक्सप्लोर किया जा रहा है, असम में है, जो डिब्रू साइखोवा नेशनल पार्क है उसी के पास है Baghjan gas field. Oil India limited यहाँ पर एक्सप्लोरेशन का काम कर रही है। याद रखिएगा, कुछ समय पहले ही यहाँ पे जो तेल के कुएं थे बाघजन गैस फील्ड में, उनमें आग लग गई थी, जिसके लिए एक कैनेडियन कंपनी को हायर किया गया था रिसर्च के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गो इलेक्ट्रिक कैंपेन किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो go electric campaign BEE bureau of energy efficiency द्वारा लॉन्च किया गया है। इतना ही याद रखिए कि ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी ने गो इलेक्ट्रिक कैंपेन लॉन्च किया है। कई सारे स्टेट्स में लॉन्च कर लिया है, तो इसका मतलब आंध्र प्रदेश जैसी चीज़ों का कोई औचित्य नहीं है। अब गो इलेक्ट्रिक कैंपेन लॉन्च किया है ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी ने। पर्पस क्या है? पर्पस है इलेक्ट्रिक व्हीकल से रिलेटेड इंफ्रास्ट्रक्चर और इलेक्ट्रिक व्हीकल को प्रमोट करना इंडिया में। तो go electric campaign bureau of electric sorry energy efficiency ने लॉन्च किया है। बीई की बात करें तो मार्च 2002 में स्थापना हुई थी एनर्जी कंजर्वेशन एक्ट 2001 के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्रांस यूनियन सिबिल, इन्होंने इंडिया के पहले quarterly MSME credit health index को रिलीज करने के लिए किसके साथ पार्टनरशिप की है? तो एमएसएमई क्रेडिट हेल्थ इंडेक्स इसको क्वार्टरली रिलीज करने के लिए ट्रांस यूनियन सिबिल द्वारा ministry of statistics and programme implementation के साथ पार्टनरशिप की गई है। देख लीजिए, पहली बार इंडिया में MSME credit health index publish किया गया है, जिसके लिए ट्रांस यूनियन सिबिल और ministry of statistics and programme implementation ने आपस में पार्टनरशिप की है। इसमें क्या होगा, जो एमएसएमई सेक्टर है उसके लिए क्या रिलायबल मेजर्स लिए हैं उनका एक बेंचमार्क तय किया जा सकेगा। साथ ही साथ एमएसएमई सेक्टर की हेल्थ क्या है वो भी आपको पता चल सकेगी एमएसएमई क्रेडिट हेल्थ इंडेक्स में। किसने रिलीज किया है? ट्रांस यूनियन सिबिल और ministry of statistics and programme implementation. Next question है, यूनियन कैबिनेट द्वारा Luhri stage 1 hydro power project के लिए 1810 करोड़ रुपए सैंक्शन कर दिए गए हैं। आपको बताना है Luhri stage 1 hydro power project कहाँ पे है? तो Luhri stage 1 hydro power project है हिमाचल प्रदेश में। कहाँ पे है? हिमाचल प्रदेश में। ये देख लीजिए, हिमाचल प्रदेश में है लुहरी हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट। कौन से रिवर पे है ये भी याद रखिएगा, सतलज रिवर पर है। साथ ही साथ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने लुहरी हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट के लिए 1810 करोड़ रुपए सैंक्शन किए हैं। लास्ट क्वेश्चन ये बचता है कि इसकी कैपेसिटी कितनी है, तो 210 मेगावाट। लुहरी हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट बना कौन रहा है इसको? सतलज जल विद्युत निगम लिमिटेड। तो पांच तरह के क्वेश्चन इससे बन सकते हैं, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का पहला PCI certificate phone card acceptance solution किसने लॉन्च किया है? तो फोन कार्ड एक्सेप्टेंस सॉल्यूशन तो बहुत लॉन्च किए गए हैं, लेकिन पीसीआई सर्टिफिकेट अभी तक किसी को नहीं मिला था। तो विश्व के पहले PCI certificate PCI certified phone card acceptance solution इसको लॉन्च किया है वीजा कार्ड ने। किसके साथ मिलकर लॉन्च किया है? तो एचडीएफसी बैंक और डीजी सिक्योर के साथ मिलकर लॉन्च किया है वीजा कार्ड ने। विश्व का पहला ऐसा फोन कार्ड एक्सेप्टेंस सॉल्यूशन है जो कि पीसीआई सर्टिफाइड है। देखिए आपने सैमसंग गैलेक्सी जो एस सीरीज के मोबाइल थे उसमें देखा होगा कि वीजा जैसे कार्ड बने रहते थे और जैसे आप उस पर टैप करें तो पेमेंट हो जाता था। सेम वैसा ही है, बस इतना अंतर है कि पीसीआई सर्टिफाइड है। पीसीआई का फुल फॉर्म मैं यहाँ पे लिखना भूल गया हूँ। एक सिक्योरिटी सर्टिफिकेशन होता है पीसीआई नॉर्म्स, जो कि पहली बार वर्ल्ड में किसी फ़ोन कार्ड एक्सेप्टेंस सोल्यूशन के लिए दिया गया है और ये लॉन्च किया गया है वीजा, डीजी सिक्योर और एच डी एफ की H D F C card के साथ मिलकर। नियर फील्ड कम्युनिकेशन पे काम करता है, आपको पता ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आ, जो कॉर्पोरेट एजेंट्स हैं उनके लिए हेल्थ इंश्योरेंस प्रोडक्ट इशू करने के लिए केयर हेल्थ इंश्योरेंस कंपनी ने किसके साथ पार्टनरशिप की है? तो कॉर्पोरेट एजेंट को हेल्थ इंश्योरेंस प्रोडक्ट प्रोवाइड करने के लिए health insurance sorry Care health insurance company ने एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक के साथ पार्टनरशिप की है। ये देख लीजिए, एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक और care health insurance company limited, इन्होंने अपने कॉर्पोरेट एजेंट्स के लिए हेल्थ इंश्योरेंस प्रोडक्ट को इशू करने के लिए एग्रीमेंट किया है। तो एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक साथ ही साथ केयर हेल्थ इंश्योरेंस, इन्होंने आपस में एग्रीमेंट साइन किया है, जिसके तहत जो अपने कॉर्पोरेट एजेंट्स होंगे उनको हेल्थ इंश्योरेंस प्रोडक्ट सेल किए जाएंगे। ये केयर हेल्थ इंश्योरेंस को, ये दूसरा नाम देख लीजिए, Religare health insurance company limited के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the age of pandemic 1817 to 1920, ये बुक किसने लिखी है? The age of pandemic 1817 to 1920 book लिखी है चिन्मय टुम्बे ने। किसने लिखी है? चिन्मय टुम्बे। ये देख लीजिए, sorry, the age of pandemic 1870 1920, ये बुक लिखी है चिन्मया टुम्बे ने। इस बुक को हार्पर कॉलिंस इंडिया द्वारा पब्लिश किया जाएगा। चिन्मया टुम्बे याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैग्नेटिक महाराष्ट्र 2.0 इन्वेस्टर्स जो मीट हुई है इसको किस इंडियन सिटी में ऑर्गेनाइज किया गया है? तो मैग्नेटिक महाराष्ट्र 2.0 या 0 इसको मुंबई में ऑर्गेनाइज किया गया है। देख लीजिए, महाराष्ट्र गवर्नमेंट इन्होंने ऑर्गेनाइज किया है इसको। मैग्नेटिक महाराष्ट्र, जो उद्धव ठाकरे जी हैं चीफ मिनिस्टर ऑफ महाराष्ट्र, लगभग वो भी प्रेजेंट थे। कई सारे एमओयू साइन किए गए यहाँ पर, और वो ये एमओयू जो साइन किए गए हैं ये महाराष्ट्र इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन द्वारा साइन किए गए, लगभग 35,000 करोड़ के एमओयू यहाँ पर साइन किए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्मार्ट सिटीज मिशन के लिए नर्चरिंग नेबरहुड चैलेंज किसने लॉन्च किया है? तो nurturing neighbourhood challenge Hardeep Singh Puri ने लॉन्च किया है, क्योंकि स्मार्ट सिटी मिशन आपका ministry of housing and urban affairs का मिशन है, तो इसीलिए हरदीप सिंह पुरी द्वारा नर्चरिंग नेबरहुड चैलेंज को लॉन्च किया गया। पर्पस क्या है? स्मार्ट सिटीज प्लानिंग के लिए एक डाटा बैंक बनाना। ये जो नर्चरिंग नेबरहुड चैलेंज है इसको कंडक्ट करेगा Bernard Walleyn foundation Netherland, W R I India, ये सब मिलकर इसको ऑर्गेनाइज करेंगे। लेकिन लॉन्च किसने किया है? हरदीप सिंह पुरी ने। Nurturing neighbourhood challenge smart cities के लिए इतना याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुदर्शन रतन रिसेंटली इनका निधन हो गया, ये जाने माने क्या थे? तो फिल्म मेकर थे सुदर्शन रतन। ये देख लीजिए, सुदर्शन रतन जाने माने बॉलीवुड फिल्म मेकर, इनका निधन हो गया है। कई सारी मूवी थी, मानव हत्या, बाकी आपको याद रखने की जरूरत नहीं है, बस अगर पूछेंगे तो इतना पूछेंगे सुदर्शन रतन किससे रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किस मूवी को best of India short film festival के दौरान टॉप प्राइज मिला है? तो recently best of India short film festival का तीसरा एडिशन ऑर्गेनाइज किया गया है, जिसमें नटखट को टॉप पोजीशन मिला है। ये देखिए, नटखट विद्या बालन की एक मूवी है, इसको best of India short film festival के दौरान जो तीसरा एडिशन हुआ उसमें बेस्ट प्राइज मिला है। नटखट मूवी को 2021 के लिए इंडिया ने जो है ऑस्कर के लिए भी क्वालिफाई कर दिया था, यानी नटखट याद रखिएगा 2021 के लिए ऑस्कर को भी क्वालिफाई किया है नटखट मूवी ने। और जो तीसरा एडिशन हुआ है best of India short film festival, इसको नटखट ने बेस्ट प्राइज जीता है मूवी का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसेंटली इंडिया यूएई के बीच में high level joint task force का कौन सा एडिशन होस्ट किया गया है? तो इंडिया और यूएई के बीच high level joint task force का आठवां एडिशन होस्ट किया गया है। ये देख लीजिए, इंडिया यूएई के बीच में high level joint task force का आठवां एडिशन होस्ट किया गया है। चेयरमैनशिप किसके पास रही? तो इंडिया की तरफ से पीयूष गोयल जी ने लीड किया और यूएई की तरफ से शेख हामिद बिन जायद अल नहयान ने होस्ट किया। तो इंडिया यूएई के बीच में high level joint task force का आठवां एडिशन रिसेंटली ऑर्गेनाइज किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स 2020 में जो रैंकिंग जारी की गई है, आपको बताना best governor index sorry best govern state India का कौन सा है? तो पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स के अनुसार केरल जो है इंडिया का बेस्ट गवर्न स्टेट है। ये देख लीजिए, पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स 2020 किसने रिलीज किया है? पब्लिक अफेयर्स सेंटर द्वारा रिलीज किया गया है। इसमें स्टेट्स की, यूनियन टेरिटरीज की सबकी लिस्ट जारी की गई है। जो लार्ज कैटेगरी के स्टेट हैं उसमें बेस्ट गवर्न स्टेट है कौन सा? केरल। सेकंड आया तमिलनाडु। वहीं वर्स्ट गवर्न स्टेट कौन सा है? यूपी, इतना रखिएगा। अगर स्मॉल स्टेट की कैटेगरी में देखिए बेस्ट गवर्न तो गोवा है टॉप पे, और वर्स्ट गवर्न कौन सा है? मणिपुर। यूटीज बेस्ट गवर्न कौन सी है? चंडीगढ़, इतना याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टूडेंट्स को करियर स्किल से इक्विप करने के लिए प्रोजेक्ट फ्यूचर रेडी किसने लॉन्च किया है? तो NSDC, national skill development corporation द्वारा कई संस्थाओं के साथ मिलकर, जैसे American India Foundation, Dell Technologies और यूनिवर्सिटी ऑफ मुंबई, इन सभी के साथ मिलकर प्रोजेक्ट फ्यूचर रेडी को लॉन्च किया गया है। तो प्रोजेक्ट फ्यूचर रेडी किसने लॉन्च किया है? National skill development corporation. Purpose क्या है? मुंबई में लगभग जो एक लाख स्टूडेंट्स हैं, साथ ही साथ दिल्ली एनसीआर, तो लगभग एक लाख स्टूडेंट्स को जो रिलेवेंट स्किल्स हैं वो प्रोवाइड किया है ताकि वो लोग फ्यूचर के लिए रेडी हो सकें। तो प्रोजेक्ट फ्यूचर रेडी एनएसडीसी का इनिशिएटिव है, national skill development corporation. Next question है, जो सभी थर्ड पार्टी ऐप हैं वो अपने कुल ट्रांजैक्शन का मैक्सिमम कितना यूपीआई के थ्रू कर सकते हैं एज पर जो कैप लगाई गई है उसके तहत? तो एनपीसीआई द्वारा सभी थर्ड पार्टी ऐप पर यह कैपिंग कर दी गई है कि वो अपने कुल ट्रांजेक्शन का यूपीआई के माध्यम से मात्र थर्टी परसेंट कर सकते हैं। रिसेंटली व्हाट्सएप को यूपीआई द्वारा पेमेंट सर्विसेज के लिए लाइसेंस दे दिया गया, अप्रूवल दे दिया गया है, लेकिन व्हाट्सएप को भी उसी दायरे में रखा गया है कि वो अपने टोटल ट्रांजेक्शन का मैक्सिमम थर्टी परसेंट ही यूपीआई से कर सकता है। तो इतना रखिएगा, एनपीसीआई ने अप्रूवल दे दिया है, व्हाट्सएप भी अब इंडिया में अपने पेमेंट सर्विसेज को लॉन्च कर सकता है, लेकिन आपको याद रखना है मैक्सिमम जो ट्रांजेक्शन है उसका यूपीआई के थ्रू मैक्सिमम कितना हो सकता है, थर्टी परसेंट हो सकता है, इतना याद रखिएगा। पेमेंट गूगल पे सभी इसी दायरे में आते हैं और व्हाट्सएप भी इसी दायरे में आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस करम किस कंट्री की शनैम शनैम कंपनी ने अनाउंस किया है कि वो इंडिया की अडानी ग्रुप, इंडियन ऑयल और ग्रीनको के साथ मल्टीपल ग्रीन एनर्जी पार्टनरशिप को अरेंज करेगा। तो सनैम ये इटली की फर्म है, ये देख लीजिए, शनैम यूरोप की largest natural gas transmission network है जो कि इटली की फर्म है। उसने अडानी ग्रुप, इंडियन ऑयल और ग्रीन कंपनी के साथ पार्टनरशिप की है इंडियन मार्केट में एनर्जी को इंट्रोड्यूस करने के लिए, ग्रीन एनर्जी को प्रोड्यूस करने के लिए। फिफ्टी फिफ्टी ज्वाइंट वेंचर इसके तहत सेटअप किए जाएंगे ग्रीन हाइड्रोजन के बिजनेस में। तो याद रखिएगा, शनैम जो कि इटली की एनर्जी ट्रांजिशन नेटवर्क कंपनी है, उसने अडानी ग्रुप, ग्रीनको और इंडियन ऑयल के साथ पार्टनरशिप की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑफलाइन से online small and medium businesses guide को रोल आउट करने के लिए किस टेक जायंट ने इनिशिएटिव लिया है? तो रिसेंटली फेसबुक ने small and medium business guide को ऑफलाइन से ऑनलाइन प्रोवाइड किया है। देख लीजिए, फेसबुक ने offline to online small and medium business guide launch किया है जो कि स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस की हेल्प करेगा नए रिसोर्सेज को एक्वायर करने में। तो याद रखिएगा, अब small and medium business online तरीके से ऑर्गेनाइज किए जा रहे हैं, तो इसके लिए फेसबुक ने एक गाइड लॉन्च की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, AAI airport authority of India द्वारा किस पीएसयू के सब्सिडी के साथ एक एमओयू साइन किया गया है ताकि एयरपोर्ट्स पर इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का प्रमोशन मतलब कि यूजेस को प्रमोट किया जा सके, साथ ही साथ सोलर पावर प्लांट लगा सकें। तो रिसेंटली एएआई ने एयरपोर्ट पर सोलर पावर प्लांट और इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को प्रमोट करने के लिए एनटीपीसी के साथ पार्टनरशिप की है। सॉरी, एनटीपीसी की एक सब्सिडी है उसके साथ पार्टनरशिप की है। एनटीपीसी की सब्सिडी का नाम क्या है? एनवीवीएन, यानी एनटीपीसी विद्युत व्यापार निगम लिमिटेड। इसके साथ एएआई ने पार्टनरशिप की है ताकि एयरपोर्ट एरिया में सोलर प्रोजेक्ट साथ ही साथ ईवी यानी इलेक्ट्रिक व्हीकल को प्रमोट किया सके। अभी स्टार्टिंग में तमिलनाडु और राजस्थान में ये NVVN airport authority of India को सहयोग करेगा। बाकी आपको ये याद रखने की जरूरत नहीं कि कितने मेगावाट के प्रोजेक्ट लगेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, national company law appellate tribunal ये किस वर्ष स्टैब्लिश किया गया था? तो कंपनी लॉ एक्ट आपका कंपनी एक्ट 2013 में पास हुआ था, आपको याद ही होगा। उसके तहत एनसीएलएटी स्थापित किया गया था 2016 में। कब? 2016 में। National company law appellate tribunal ये 2016 में स्टैब्लिश किया गया था। चर्चा में इसलिए है क्योंकि बंसी लाल भट्ट जो कि इसके एक्टिंग चेयरपर्सन है उसका टेन्योर बढ़ा दिया गया है।
आपसे एग्जाम में अगर पूछेंगे तो ये पूछेंगे कि एनसीएलएटी के फर्स्ट चेयरपर्सन कौन थे, तो जस्टिस एस जे मुखोपाध्याय इसके फर्स्ट चेयरपर्सन थे। बाकी तो आपको पता ही है 2016 में इसकी स्थापना हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है अल्फा कोंडे रिसेंटली इन्होंने किस अफ्रीकन कंट्री के प्रेसिडेंट का इलेक्शन जीत लिया है? तो अल्फा कोंडे इन्होंने गिनी के प्रेसिडेंट का इलेक्शन जीत लिया है। देख लीजिए, अल्फा कोंडे ने रिपब्लिक ऑफ गिनी के प्रेसिडेंट का इलेक्शन जीत लिया है। ये काफ़ी समय से सर्विंग प्रेसिडेंट भी थे, कहाँ के? गिनी के। अल्फा कोंडे वेस्ट अफ्रीका अफ्रीका की कंट्री है Guinea, West African coastal country है गिनी, उसी के प्रेसिडेंट बन गए हैं अल्फा कोंटे। देखिए बात करें अगर गिनी की तो गिनी फ्रैंक इसकी करेंसी है और कोनाक्री इसकी कैपिटल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है रिसेंटली ब्रिक्स पार्लियामेंट्री फोरम का कौन सा एडिशन ऑर्गेनाइज किया गया है? तो ब्रिक्स पार्लियामेंट्री फोरम इसका सिक्स एडिशन, छठवां एडिशन ऑर्गेनाइज किया गया है। इसमें हमारे इंडिया को रिप्रेजेंट किसने किया है? ओम बिरला जी ने, साथ ही साथ कनिमोजी करुणानिधि ने, दो लोगों ने मिलकर इंडिया को रिप्रेजेंट किया है। छठवां ब्रिक्स पार्लियामेंट्री फोरम ऑर्गेनाइज किया गया है, जिसके चेयरमैन कौन थे? व्याशलेव वोलोडिन। क्योंकि इस समय रशिया के पास प्रेसिडेंसी है ब्रिक्स की, तो जो रशियन पार्लियामेंट के चेयरमैन थे उन्होंने ही छठवीं ब्रिक्स पार्लियामेंट्री फोरम को हेड किया। इंडिया को रिप्रेजेंट किसने किया? ओम बिरला ने, याद रखिएगा। जो छठवीं ब्रिक्स पार्लियामेंट्री फोरम थी उसका थीम देख लीजिए, BRICS partnership in the interest of global stability, general safety and innovative growth, ये था थीम। ब्रिक्स में पांच कंट्रीज हैं। 2009 में ब्रिक्स की स्थापना हुई थी, चार कंट्रीज तब थी और बाद में 2010 में इसमें साउथ अफ्रीका भी शामिल हो गया। 2014 में ब्रिक्स बैंक बनाई गई फोर्टलेजा घोषणा के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है Forbes world's best employer 2020 list को किसने टॉप किया है? तो फोर्ब्स की world best employer 2020 list को टॉप किया है सैमसंग, यानी विश्व की सबसे बेहतरीन एम्प्लॉयर कौन सा है? सैमसंग। रिसेंटली फोर्ब्स ने वर्ल्ड बेस्ट एम्प्लॉयर लिस्ट जारी की है 2020 के लिए। इसमें 750 कंपनीज का एनालिसिस किया गया है। इसको सैमसंग ने टॉप किया है और सेकंड पे आया है अमेजॉन। अगर वहीं इंडिया की बात करें कि इंडिया की बेस्ट एम्प्लॉयर कंपनी कौन सी है, तो HCL technologies limited India की टॉप एम्प्लॉयर कंपनी है। हालांकि ग्लोबली इसकी रैंक है थर्टीएथ, तीसवीं रैंक है। अगर एग्जाम में आपसे ये पूछ लें कि बैंकिंग सेक्टर की इंडिया की बेस्ट एम्प्लॉयर कंपनी कौन सी है, तो HDFC bank. अगर आपसे ये पूछ लें एग्जाम में कि पब्लिक सेक्टर जो अंडरटेकिंग्स है उसमें इंडिया की बेस्ट एम्प्लॉयर कौन सी है, तो NTPC। सब याद रखिएगा, ग्लोबल लेवल पर सैमसंग बेस्ट एम्प्लॉयर है और इंडिया में बात करें तो HCL technologies best employer है। बैंकिंग सेक्टर में HDFC bank top पे है और PSU में कौन टॉप पे है? NTPC। नेक्स्ट क्वेश्चन है 2020 के लिए मुस्टेच मुस्टेच नॉवल के लिए किसने JCB prize of the literature जीता है? तो 2020 के लिए जो जेसीबी प्राइज ऑफ लिटरेचर दिया गया है वो एस हरीश को दिया गया। किसको? एस हरीश। ये देख लीजिए, मलयालम ऑथर हैं एस हरीश, इनको 2020 का जेसीबी प्राइज ऑफ लिटरेचर दिया गया है या जेसीबी प्राइज फॉर लिटरेचर दिया गया है। इनकी नॉवेल का नाम है मुस्टेच, मुस्टाच जो भी मुस्टेच होता है मेरे ख्याल से, ठीक है। तो मुस्टेच नॉवेल है किसकी? एस हरीश की, जिसके लिए इनको जेसीबी प्राइज दिया गया है लिटरेचर में।
जेसीबी प्राइज इंडिया का रिचेस्ट लिटरेरी प्राइज है, मलयालम ऑथर को दिया गया है और 25 लाख रुपए इसके तहत दिए जाते हैं। ये जो आपके मुस्टेच है इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट कौन करेगा? जयश्री कलाथिल, ये भी याद रखिएगा, और पब्लिश करेगा Harper Collins India. Next question है your best day is today, ये बुक किसने लिखी है? तो ये बुक लिखी है अनुपम खेर ने। Your best day is today, देख लीजिए अनुपम खेर की बुक है your best day is today, बस इतना याद रखिएगा। बाकी पब्लिश कौन करेगा कोई मतलब नहीं। कुछ प्रीवियस बुक हैं अनुपम खेर की, वो भी नाम याद रखिएगा। Lessons life taught me unknowingly और the best thing about you is you, ये दो अदर बुक हैं। अब तीसरी बुक कौन सी है? Your best day is today. Next question है हॉर्नबिल फेस्टिवल, ये हर वर्ष किस इंडियन स्टेट में सेलिब्रेट किया जाता है? तो हॉर्नबिल फेस्टिवल नागालैंड में ऑर्गेनाइज किया जाता है, ये देख लीजिए हर वर्ष नागालैंड में हॉर्नबिल फेस्टिवल ऑर्गेनाइज किया जाता है, लेकिन शायद इस बार नहीं हुआ था, वर्चुअल तरीके से हुआ था, इसलिए चर्चा में था। नागालैंड में हॉर्नबिल फेस्टिवल होता है और पक्के पागा हॉर्नबिल फेस्टिवल कहाँ होता है? तो अरुणाचल प्रदेश में होता है, इतना याद रखिएगा। जब पक्के पागा, क्योंकि पक्के पागा टाइगर रिजर्व कहाँ है? अरुणाचल प्रदेश में है, तो पक्के पागा हॉर्नबिल फेस्टिवल भी नागालैंड में ही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है Rasathi the other side of transgender, ये एक फेमस नॉवेल है, किसने लिखी है? तो Rasathi the other side of a transgender, ये बुक लिखी है शशिधरन कलिनकील ने, याद रखिएगा। Rasathi the other side of a transgender, ये बुक लिखी है शशिधरन कालिनकील ने। शशिधरन कालिनकील एसपीजी जो प्राइम मिनिस्टर जी की सिक्योरिटी होती है उसके बेहतरीन ऑफिसर थे शशिधरन कालिनकील। इनकी बुक है रासाथी, इतना याद रखिएगा। बुक मित्रा करके एक पब्लिशर्स है, वो इसको पब्लिश करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है डैनियल मेदवेदेव, इन्होंने पेरिस मास्टर 2020 टाइटल जीत लिया है टेनिस का। आपको पता है डैनियल मेदवेदेव किस कंट्री से बिलोंग करते हैं? तो रशियन टेनिस प्लेयर हैं डैनियल मेदवेदेव, इन्होंने 2020 के पेरिस मास्टर 2020 टाइटल को जीत लिया है, याद रखिएगा। ये चौथे रशियन प्लेयर बन गए हैं जिन्होंने पेरिस मास्टर टाइटल को जीत लिया है। इसको स्पॉन्सर कौन कर रहा था? तो रोलेक्स, आपको पता ही है घड़ी कंपनी है रोलेक्स, वो पेरिस मास्टर टाइटल 2020 को स्पॉन्सर कर रही थी, इसको डैनियल मेदवेदेव ने जीत लिया है अलेक्जेंडर ज़ेवरेव को हराकर, दोनों टेनिस के प्लेयर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है inter state migration policy index, जिसको मुंबई बेस्ड एक इंस्टीट्यूट ने रिलीज किया है। आपको पता है इसमें इंडिया का स्कोर क्या है? तो IMPEX inter state migrant policy index में इंडिया का स्कोर है 37। क्या स्कोर है? 37। रिसेंटली मुंबई बेस्ड एक नॉन प्रॉफिट इंडियन माइग्रेशन करके एक फर्म है, उसने inter state migration policy index release किया है, जिसमें इंडिया का स्कोर है 37। इम्पेक्स स्कोर याद रखिएगा, इम्पेक्स स्कोर इंडिया का है 37। जो ये inter state migrant policy index release किया गया है, इसमें बताया गया है केरल बेस्ट स्टेट है पॉलिसी को, सॉरी माइग्रेशन को इंटर स्टेट मैनेज करने वाला। लेकिन ये देख लीजिए दिल्ली जो है लास्ट प्लेस पे आया है inter state migrant policy index में, तो केरल ने टॉप किया है। ये देख लीजिए इसमें बताया गया है कि ये जो इंडेक्स है इसमें 455 मिलियन इंटरनल माइग्रेंट्स की लिस्ट जारी की गई है, यानी उनका एनालिसिस किया गया है। तो 45.5 यानी लगभग साढ़े पैंतालीस करोड़ इंडियन माइग्रेंट्स की बात की गई है इस inter state migrant policy index, इसको टॉप किया है केरल ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्री नरेंद्र सिंह तोमर जी द्वारा इंटर मिनिस्ट्रियल अप्रूवल कमेटी की मीटिंग को हेड किया गया है। आपको बताना है इस दौरान कितने प्रोजेक्ट को सैंक्शन किया गया। तो श्री नरेंद्र सिंह तोमर द्वारा इंटर मिनिस्ट्रियल अप्रूवल कमेटी की मीटिंग जो हेड की हुई है उसमें 29 प्रोजेक्ट को अप्रूव किया गया। कितने? 29 प्रोजेक्ट को। ये देख लीजिए लगभग 443 करोड़ के ये प्रोजेक्ट हैं, 29 प्रोजेक्ट जिसको श्री नरेंद्र सिंह तोमर जी ने रिसेंटली अप्रूव किया है इंटर मिनिस्ट्रियल अप्रूवल कमेटी की मीटिंग में। कई सारी स्कीम आप पढ़ लीजिए। Scheme of integrated cold chain ये भी अप्रूव कर दी गई है। बी एफ एल स्कीम के तहत जो है 15 करोड़ लॉन्च की गई। बी एफ एल क्या है? Backward and forward linkage. B F L जो है प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना का एक पार्ट है। प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना कब लॉन्च हुई थी? 2016 में लॉन्च हुई थी, उसके बाद इसका नाम बदला गया था। ठीक है, तो रिसेंटली जो श्री नरेंद्र सिंह तोमर हैं उन्होंने inter ministerial approval committee meeting दौरान 443 करोड़ के 29 प्रोजेक्ट अप्रूव कर दिए हैं, जो कि 10 स्टेट्स में, 10 स्टेट्स में इंप्लीमेंट किए जाएंगे। इतना याद रखिएगा बस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पैसेंजर बसेस के लिए fire detection and suppression system किसने डेवलप किया है? तो पैसेंजर बसेस के लिए fire detection and suppression system develop किया है डीआरडीओ ने। अब डीआरडीओ ये भी काम करेगा। रिसेंटली पैसेंजर बसेस के लिए डीआरडीओ द्वारा fire detection and suppression system develop किया गया है, जो कि पैसेंजर बसेस में लगने वाली आग को 30 सेकंड में ही भाप लेगा। तो अजीब सी बात है ना, 30 सेकंड में तो आग बहुत फैल जाती है। बाकी देखते हैं, डीआरडीओ द्वारा पैसेंजर जो दिल्ली बस सेंटर है, दिल्ली बेस्ड सेंटर है, वहीं पर फायर एक्सप्लोजिव को डिटेक्ट करने के लिए fire detection and suppression system launch किया गया है पैसेंजर बसेस के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, world science day for peace and development ये किस डेट को ऑब्जर्व किया जाता है? तो हर वर्ष 10 नवंबर को, हर वर्ष 10 नवंबर को world science day for peace and development observe किया जाता है। इस बार का जो world science day for peace and development है उसका थीम क्या था? Science for and with society. Theme याद रखिएगा, science for and with society. 2002 से हर वर्ष मनाया जा रहा है world science day for peace and development. Next question है, इंटरनेशनल बर्ड फेस्टिवल रिसेंटली किस इंडियन स्टेट में ऑर्गेनाइज किया गया है? तो बिहार में, सॉरी यूपी में, यूपी में इंटरनेशनल बर्ड फेस्टिवल ऑर्गेनाइज किया गया है गोरखपुर में। ये देख लीजिए, जो यूपी के इन्वायरमेंट मिनिस्टर हैं दारा सिंह चौहान, इन्होंने इंटरनेशनल बर्ड फेस्टिवल को अनाउंस किया था कि ये गोरखपुर डिस्ट्रिक्ट में ऑर्गेनाइज किया जाएगा फरवरी 2021 के दौरान। तो फरवरी 2021 में ऑर्गेनाइज होना है इंटरनेशनल बर्ड फेस्टिवल। कहाँ पर ऑर्गेनाइज होना है? गोरखपुर में। गोरखपुर का जो जूलॉजिकल पार्क है वहीं पर, इतना याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्जिन हाइपरलूप सक्सेसफुली कंप्लीट कर लिया इन्होंने अपना फर्स्ट एवर ह्यूमन ट्रायल। आपको बताना है किस कंट्री में ये हाइपरलूप पॉड में first ever human trial successfully conduct किया गया है। तो यूएस में वर्जिन हाइपरलूप करके कंपनी है जो हाइपरलूप प्रोजेक्ट पे काम कर रही है। अगर ऐसा पॉसिबल हो गया तो 1000 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से हम लोग ट्रैवल कर पाएंगे। रिसेंटली जॉस गीगल इन्होंने उस हाइपरलूप पॉड में ट्रैवल किया है जिसने 500 मीटर की डिस्टेंस कवर की है 15 सेकंड में। लगभग 172 किलोमीटर पर आवर्स की डिस्टेंस कवर की गई है हाइपरलूप। तो हाइपरलूप प्रोजेक्ट याद रखिएगा, ट्रांसपोर्टेशन का एक माध्यम होगा, मोस्टली पहले इंसानों के लिए होगा हाइपरलूप प्रोजेक्ट। सक्सेसफुली टेस्ट किया गया है लास वेगास यूएस में, इतना याद रखिएगा 500 मीटर की डिस्टेंस कवर की गई है 15 सेकंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री किसान ऊर्जा सुरक्षा एवं उत्थान महाअभियान पीएम कुसुम स्कीम ये कब लॉन्च की थी? 2019 में लॉन्च की थी पीएम कुसुम स्कीम। चर्चा में क्यों है ये देख लीजिए। जो ministry of new and renewable energy है इन्होंने कुछ ऑर्डर जारी किए हैं ताकि प्रधानमंत्री किसान ऊर्जा सुरक्षा एवं उत्थान अभियान का एक्सपेंशन किया सके। एक्सपेंशन करने के लिए देखिए पहले मैं बता दूं, प्रधानमंत्री किसान ऊर्जा सुरक्षा एवं उत्थान महाअभियान यानी पीएम कुसुम स्कीम का पहले टारगेट था 25 गीगावाट के आसपास 2022 तक, लेकिन अब उसको बढ़ाकर इतना कर दिया है 30.8 गीगावाट बाई 2022। तो 2022 तक पीएम कुसुम के तहत टारगेट जो है सेट किया गया है 30.8 गीगावाट और टोटल कॉस्ट क्या दी गई है 34,035 करोड़। इतना देखिए है 34,035 करोड़, इतने के द्वारा आपका 30.8 गीगावाट इलेक्ट्रिसिटी बनानी है। Ministry of new and renewable energy के तहत पीएम कुसुम स्कीम इंप्लीमेंट की जा रही है। पर्पस क्या है, जो सोलर पंप्स हैं वो इंस्टॉल किया जा सकें, ग्रिड कनेक्टर सोलर पंप। तो इससे क्या होगा, वाटर सिक्योरिटी इन्हांस की जाएगी। जो पीएम कुसुम स्कीम है ये मार्च 2019 में अप्रूवल मिला था और उसी दौरान लॉन्च की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है six doing business in India report जो कि यूके इंडिया बिजनेस काउंसिल ने रिपोर्ट की है। आपको बताना है इसके तहत मैक्सिमम इंक्रीमेंटल इंप्रूवमेंट किस इंडियन स्टेट में देखा गया है। तो यूके इंडिया बिजनेस काउंसिल की छठवीं doing business in India report के तहत महाराष्ट्र ने मैक्सिमम इंप्रूवमेंट दिखाया है इंक्रीमेंटल। देख लीजिए यूके इंडिया बिजनेस काउंसिल ने छठवीं रिपोर्ट जारी की है doing business in India report. इसके तहत महाराष्ट्र ने सबसे ज़्यादा इंक्रीमेंटल ग्रोथ दिखाई है लगातार तीसरे वर्ड। ये देख लीजिए, तो यूके इंडिया बिजनेस काउंसिल इन्होंने छठवां एडिशन जारी किया है doing business in India report, जिसमें महाराष्ट्र ने टॉप किया है। सेकंड नंबर पर कौन आया है? कर्नाटका। इतना याद रखिएगा बस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मिनिस्ट्री द्वारा नया indigenous RuPay debit card national common mobility card launch किया जा रहा है? एनसीएमसी यानी one nation one travelling card, ये लॉन्च किया जा रहा है ministry of housing and urban affairs द्वारा। हालांकि पीएम मोदी इसको लॉन्च करेंगे आने वाले समय में, यानी कि जब हम वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं उसमें तो ये लॉन्च हो चुका है, लेकिन उसके हिसाब से तो NCMC national common mobility card ये वन नेशन वन कार्ड की फिलोसफी पे काम करेगा। ऑल ओवर कंट्री में एक ही कार्ड से आप ट्रेवल कर पाएंगे और ये रुपए बेस्ड कार्ड होगा। कौन सी मिनिस्ट्री लॉन्च कर रही है? तो याद रखिएगा ministry of housing and urban affairs. Transportation card है, नाम क्या है? National common mobility card, RuPay debit card के जैसा होगा। यह क्वेश्चन है, रिसेंटली महात्मा गांधी जी की पिक्टोरियल एंथोलॉजी को नेपाली लैंग्वेज में ना रिलीज किया गया है, जिसका नाम है मैले बुझे को Gandhi, the Gandhi is sorry the Gandhi as I understood. ये बुक किसने रिलीज की है? तो रिसेंटली नेपाल की प्रेसिडेंट विद्या देवी भंडारी द्वारा मैले बुझे को गांधी ये जो पिक्टोरियल एंथोलॉजी है उसको रिलीज किया गया है। ये देख लीजिए, नेपाल के प्रेसिडेंट विद्या देवी भंडारी ने गांधी जी की एक पिक्टोरियल एंथोलॉजी है मैले बुझे को गांधी, उसको रिलीज किया है। महात्मा गांधी जी की एक सौ इक्यावनवीं वर्षगांठ है, आपको पता ही है, उसके मौके पर ये सब किया गया है। उसके अलावा ये जो आ, बुक है इसको पब्लिश कौन करेगा? तो इंडिया की जो एम्बेसी है वो इसको पब्लिश करेगी, मैले बुझे को गांधी, यानी my understanding about Gandhi. Next question है मझी भिंत माई वॉल, ये बुक किसके द्वारा लिखी गई है, सॉरी रिलीज की गई है? तो मझी भिंत ये बुक रिलीज की गई है भगत सिंह कोश्यारी, जो कि महाराष्ट्र के गवर्नर हैं। ये बुक देख लीजिए, भगत सिंह कोश्यारी जो कि महाराष्ट्र के गवर्नर हैं, इन्होंने मराठी लैंग्वेज की बुक है मझी भिंट यानी माई वॉल, ये बुक रिलीज की है। इस बुक को लिखा किसने है? तो बुक को लिखा है राजेंद्र दादरा दारदा ने। तो राजेंद्र दारदा की बुक है मझी भिंट, इस बुक को रिलीज किसने किया है? भगत सिंह कोश्यारी ने। मराठी बुक है, इतना याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अर्बन मोबिलिटी इंडिया कॉन्फ्रेंस का तेरहवां एडिशन किसने इनॉग्रेट किया है? तो अर्बन मोबिलिटी इंडिया कॉन्फ्रेंस का तेरहवां एडिशन हरदीप सिंह पुरी ने इनॉग्रेट किया है। जो हमारे housing and urban affairs minister हैं हरदीप सिंह पुरी, उन्होंने अर्बन मोबिलिटी इंडिया कॉन्फ्रेंस का तेरहवां एडिशन इनॉग्रेट किया है। ये अर्बन मोबिलिटी इंडिया कॉन्फ्रेंस का थीम क्या था? Emerging trends in urban mobility, इतना याद रखिएगा। हर वर्ष दो हज़ार छह से दो हज़ार छह से हर वर्ष ये अर्बन मोबिलिटी इंडिया कॉन्फ्रेंस को ऑर्गेनाइज किया जा रहा है नेशनल अर्बन पॉलिसी के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है रिसेंटली पीएम मोदी द्वारा इंडिया एनर्जी फोरम का कौन सा एडिशन ऑर्गेनाइज किया गया, इनॉग्रेट किया गया? तो इंडिया एनर्जी फोरम का चौथा एडिशन इनॉग्रेट किया पीएम मोदी ने। पिछली वीडियो में मैंने आपको कवर किया है, लेकिन थोड़ा सा कंफ्यूजन था वहां पे, इसलिए मैंने दोबारा एक क्वेश्चन ले लिया। ये देख लीजिए, पीएम मोदी द्वारा fourth India energy forum conference को रिसेंटली इनॉग्रेट किया गया है। ये जो फोर्थ इंडिया एनर्जी फोरम है इसको NITI Aayog, ministry of petroleum and natural gas के साथ मिलकर ऑर्गेनाइज कर रहा है। और इसको होस्ट कौन कर रहा है? तो सेरावीक आईएचएस मार्केट इसको होस्ट करेंगे। तो ऑर्गेनाइज कौन कर रहा है इंडिया में? NITI Aayog and ministry of petroleum and natural gas. याद रखिएगा फोर्थ इंडिया एनर्जी फोरम, जिसका थीम क्या है? India's energy future in a world of change. तो NITI Aayog and ministry of petroleum इसको ऑर्गेनाइज कर रहे हैं नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा इंडेक्स जो है इंसान के वेट को उसकी हाइट के हिसाब से तय करता है कि बेहतर क्या होना चाहिए? तो आपने बीएमआई इंडेक्स पढ़ा होगा, बॉडी मास इंडेक्स, इसके हिसाब से तय होता है कि इंसान का आइडियल वेट और उसकी हाइट क्या होनी चाहिए। रिसेंटली लांसेट मैगजीन जो है इसने बताया है कि इंडिया के जो यूथ हैं उनका height and body mass index जो है सबसे ख़राब है, यानी बॉडी मास इंडेक्स सबसे ख़राब है इंडिया के यूथ का, रिसेंटली लांसेट में बताया है।
मैं आपको बता दूं, डब्ल्यू एच ओ कहता है कि अगर आपका बॉडी मास इंडेक्स 25 से लेके 29.9 तक है तो आप ओवरवेट हैं, और 18.5 से नीचे है तो आप अंडरवेट हैं। यानी अगर 18.5 से लेकर 25 के बीच में आपका बॉडी मास इंडेक्स है तो आप आइडियल वेट में आते हैं। लांसेट मैगजीन ने बताया है, जो कि इंटरनेशनल मेडिकल जर्नल है, उसने बताया है इंडिया के बॉयज़ का, सॉरी इंडिया के बॉयज़ की रैंकिंग की है उसने वन एट्टीएथ, जो कि एवरेज हाइट बताई है 5.46 फीट, और वहीं जो इंडियन गर्ल्स हैं उनकी रैंकिंग की गई है 182, जो कि एवरेज हाइट बताई गई है 5.06 फीट। थोड़ा सा उल्टा ही लग रहा है, मुझे लगता है इंडिया में बॉयज़ की हाइट तो ठीक बताई, लेकिन गर्ल्स की हाइट इतनी एवरेज नहीं हो सकती। नेक्स्ट क्वेश्चन है how to be a writer, ये बुक किसने लिखी है? तो how to be a writer ये बुक लिखी है रस्किन बॉन्ड ने। किसने लिखी है? रस्किन बॉन्ड, जाने माने राइटर हैं रस्किन बॉन्ड, इंडियन राइटर हैं, मुंबई से बिलोंग करते हैं। उन्होंने बुक लिखी है how to be a writer. अजीब बात है, बस इतना याद रखिएगा, रस्किन बॉन्ड की बुक है how to be a writer, Harper Collins India द्वारा पब्लिश की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है सत्यजीत घोष, रिसेंटली इनका निधन हो गया, ये किस फील्ड से रिलेटेड है? तो सत्यजीत घोष, घोष बाबू है ये, घोष बाबू बंगाल से बिलोंग करते हैं, तो इसका मतलब ये फुटबॉल से रिलेटेड होंगे। सत्यजीत घोष रिसेंटली इनका निधन हो गया, फॉर्मर फुटबॉल प्लेयर थे, वेस्ट बंगाल से बिलोंग करते थे, मोहन बगान में खोला था, सॉरी खेला था इन्होंने, साथ ही साथ 1985 के नेहरू कप में भी खेला था। सो सत्यजीत घोष रिसेंटली इनका निधन हो गया, फुटबॉल प्लेयर थे, इतना याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है गवर्नमेंट जो ऑपरेशन ग्रीन है उसके तहत हिमालयन स्टेट्स को कितनी सब्सिडी प्रोवाइड करेगा? तो ऑपरेशन ग्रीन इसके तहत गवर्नमेंट द्वारा हिमालयन स्टेट और नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट को 50% सब्सिडी प्रोवाइड की जाएगी। ये देख लीजिए ऑपरेशन ग्रीन, उसके लिए गाइडलाइंस जारी कर दी गई हैं, इसमें 50% सब्सिडी प्रोवाइड की जाएगी Himalayan and north eastern states को एयर ट्रांसपोर्टेशन में 41 नोटिफाइड फ्रूट्स के लिए एंड वेजिटेबल्स के लिए। ऑपरेशन ग्रीन देखिए फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स के ट्रांसपोर्टेशन के लिए लॉन्च किया गया है operation green. Total 41 fruits and vegetables को नोटिफाई किया गया है, जिसके तहत जो हिमालयन और नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट हैं उनको 50% ही चार्ज किया जाएगा उनके एयरलाइन ट्रांसपोर्टेशन के लिए। तो इतना रखिएगा, ministry of food processing industries की स्कीम है ऑपरेशन ग्रीन, मेरे ख्याल से 500 करोड़ एलोकेट किए गए थे इसके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, शेंग मेन, इन्होंने अपना पहला ITTF women's world cup table tennis title जीत लिया है। आपको पता है शेंग मेंग किस कंट्री से बिलोंग करती हैं? चाइनीज टेबल टेनिस प्लेयर हैं शेंग मेंग। इन्होंने अपना पहला women international table tennis federation का जो women world cup table tennis है उसका पहला टाइटल जीत लिया है। ये शेंग मेंग ने किसको हराया है? तो शन यिंगशा को हरा दिया है। ये जो ITTF women world cup था ये इसका 24वां एडिशन था, वीहाई चाइना में हुआ था, जिसको जीता है शेंग मेंग ने। आईटीटीएफ की बात करें, इंटरनेशनल टेबल टेनिस फेडरेशन की बात करें तो हेडक्वार्टर याद रखिएगा लोशाने में इसका हेडक्वार्टर है, 1926 में स्थापना हुई थी। प्रेसिडेंट कौन है? थॉमस विकर्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है ड्यूश बैंक एजी, इसका एक बिजनेस है पोस्ट बैंक सिस्टम, इसके 100% शेयर को किस इंडियन कंपनी ने एक्वायर किया है? तो डच बैंक है एजी, इसके पोस्ट बैंक सिस्टम को एक्वायर किया है टीसीएस ने। इतना याद रखिएगा, टीसीएस ने डच बैंक एजी के पोस्ट बैंक सिस्टम के 100% शेयर को एक्वायर कर लिया है। बस अगर पूछेंगे तो आपसे यही पूछेंगे कि डच बैंक एजी के जो पोस्ट बैंक सिस्टम है उसके 100% शेयर को किसने इंडियन, किस इंडियन कंपनी ने एक्वायर किया है? तो टीसीएस ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेकंड नेशनल वाटर अवार्ड की घोषणा की गई है जल शक्ति मिनिस्ट्री द्वारा। आपको बताना है फर्स्ट प्लेस किसने अचीव किया है? तो नॉर्मल स्टेट्स की कैटेगरी में फर्स्ट प्लेस अचीव किया है तमिलनाडु ने सेकंड नेशनल वाटर अवार्ड्स के दौरान। ये देख लीजिए, सेकंड नेशनल वाटर अवार्ड्स जल शक्ति मिनिस्ट्री ने अनाउंस किए हैं। तो वाटर कंजर्वेशन के लिए तमिलनाडु को बेस्ट स्टेट का टैग मिला है। ये अवार्ड रिसेंटली एक वर्चुअल इवेंट हुआ था, उस दौरान प्रेसिडेंट एम वेंकैया नायडू जी ने ये अवार्ड दिए हैं। तो तमिलनाडु ने वाटर कंजर्वेशन के लिए बेस्ट स्टेट अवार्ड जीता है, ये देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पब्लिक सर्विस ब्रॉडकास्टिंग डे ये प्रत्येक वर्ष किस डेट को मनाया जाता है? तो पब्लिक सर्विस ब्रॉडकास्टिंग डे ये हर वर्ष 12 नवंबर को मनाया जाता है। 12 नवंबर को मनाया जाता है क्यों? क्योंकि नाइनटीन फोर्टी सेवन को महात्मा गांधी जी 12 नवंबर वाले दिन ही ऑल इंडिया रेडियो के हरियाणा ऑफिस में कुरुक्षेत्रा में आए थे। तो याद रखिएगा, डिस्प्लेस्ड जो रिफ्यूजी पीपल थे वहाँ से मिलने महात्मा गांधी जी ट्वेल्थ नवंबर 1947 को A I R all India radio के ऑफिस में आए थे। इसीलिए हर वर्ष 12 नवंबर को ऑल इंडिया रेडियो यानी पब्लिक सर्विस ब्रॉडकास्टिंग डे मनाया जाता है। ऑल इंडिया रेडियो को जब भी नाम आए तो याद रखिएगा 1957 इसका नाम आकाशवाणी कर दिया गया था, लेकिन इसका स्थापना कब हुई थी? 1936 में हुई थी ऑल इंडिया रेडियो के नाम के तौर पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फर्स्ट एवर जो मिलेनियल कस्टमर्स हैं यानी कि जिनका जन्म 21वीं सदी में हुआ है उनके लिए फर्स्ट एवर कार्ड लॉन्च करने के लिए किसने अमेरिकन एक्सप्रेस के साथ पार्टनरशिप की है? तो मोबी क्विक ने एमएक्स के साथ पार्टनरशिप की है ताकि मिलेनियल कस्टमर्स के लिए फर्स्ट एवर कार्ड लॉन्च किया सकें। तो MobiKwik blue American Express card launch किए जाएंगे मिलेनियल यूजर्स के लिए। मतलब क्या है, जिनका जन्म 21वीं सदी में हुआ है, इसका मतलब इनकी एज 18 के आसपास होगी, ये जो है ये प्रीपेड कार्ड यूज कर पाएंगे। तो मिलेनियल कस्टमर्स के लिए मोबीक्विक द्वारा MobiKwik blue American Express card launch किया गया है एमएक्स नेटवर्क पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोविड शील्ड इंडिया की first individual COVID nineteen life insurance policy थी, किसने लॉन्च की है? तो कोविड शील्ड इंडिया की first individual COVID nineteen life insurance policy को ईडलवीज ने लॉन्च किया था। किसने? ईडलवीज ने। तो इंडिया की first individual COVID nineteen life insurance policy को ईडलवीज ने लॉन्च किया था, कोविड शील्ड। बस इतना याद रखिएगा, बाकी कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। जल्दी मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।